हरियाना रोडवेज अमबाला 60 बसे अलग-अलग मारगों पर दोरने के लिए तैयार खड़ी हैं वहीं इंटरस्टेट बस सेवा शुरू होने पर इनकी संख्या 100 तक पहुंच जाएगी जिससे जहां रोडवेज को राजस्व का फायदा होगा वहीं यात्रियों को भी इसकी सुविधा का लाब मिल पाएगा करोना महामारी के चलते हैड़ कौर्टर हरियाना रोडवेज ने अंतरराज्य मारगों पर चलने वाली बसों पर रोक लगा दी थी लेकिन अब अनलॉक फोर शुरू होने के बाद हरियाना रोडवेज अमबाला के अधिकारियों ने लगव उने से जहां रोडवेज की कमाई पर अंकुष लग गया था वही यात्रियों को भी इधर से उधर आने जाने में भारी कठिनाई का सामना करना पर रहा था अब हरियाना सरकार के आदेश के बाद उन्होंने अलग-अलग मारगों पर दौनने वाली साथ बसों को पूरी तर कर्मचारियों को काफी लाब मिल पाएगा इससे हरियाना रोडवेज को भी अच्छे खासी कमाई हो जाएगी उनका कहना है कि लोगडाउन से पहले जो हरियाना रोडवेज की अंबाला डीपों की कमाई 12-13 लाग रुपए होती थी अब वह घट कर 3-5 लाग तक रह गई है जिससे हरियाना रोडवेज को काफी घाटा होना संभख था लेकिन अब सरकारी आदेश होने के बाद जब यह बसे चलेंगी तो उसे हरियाना रोडवेज का जो घाटा है उसकी भी भरपाई होगी और उसी के साथ रोडवेज कर्मचारियों को भी लाब होगा जिससे साथ- सोशल डिस्टेंसिंग का भी ध्यांगतना होगा और बसों को रोजाना पूरी तरहां से सेनिटाइज किया जाएगा उनका कहना था कि इससे यात्रियों को एक जगह से दूसरी जगह जाने वाली बस बदल कर जाने का जंजड़ ही खत्म हो जाएगा जो जो हमारी गाड़ी आए बिल्ली बाडर जमना नगर कालका और यह संबू बाडरतक लगाई गई है तो सभी का इसके इंदस हो संद्रेशी का थ्यार के जड़ा है हर गड़ी को प्रेटर को और थेर ख्यार सेंटर नेजर है जो है आज अब हम्हारे पास तर गाड़ीं हा रही है अगी नो जैसे जैसे ऑड़ेस होंगे वैसे वैसे हम च्राएं काड़ी है हमारे पार दूसरा हो देश तो कोई आणिया लिए उसके लिए वैसे ही रखनी जैसे हम कर रहे है गड़ियों को तो सुसर जैसे ही लिए